दोस्तों, आज हम आप सबको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बताने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से, क्योंकि जो लोग इस बिज़नेस को करते हैं उनको इतना बेसिक अंदर की बातें नहीं पता होता है और छोटी छोटी सी बारीकी को देखने पे आपका बड़ा प्रॉफिट हो सकता है, नहीं तो बड़ा नुकसान भी हो सकता है। तो इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपको समझ में आ जाए कि वो कौन सी ऐसी टॉपिक है जिसको आपको ध्यान देने से आपका पूरा फैक्ट्री का सिस्टम जो है चेंज हो सकता है, आपको प्रॉफिट में जो है बदलाव आ सकता है। क्योंकि बहुत लोग इन सारी छोटी छोटी चीज़ों को ध्यान नहीं देते हैं, इग्नोर कर देते हैं, बोलते हैं छोड़ो इससे क्या लेना देना। तो इसलिए ऐसा नहीं करना है, आपको इस वीडियो को देखना है, उसके बाद आपको इस बिज़नेस को अच्छे से करना है, क्योंकि वो जो प्रॉफिट है वो अंदर ही अंदर खोखली करती है आपको, आपको पता भी नहीं चलता है। तो इसलिए इस वीडियो को ध्यान से देखें और पहले समझें कि कौन सी ऐसी छोटी छोटी पॉइंट है जिसके लिए हमें इस पे ध्यान देना होता है। बहुत लोगों को पता भी होता है, बहुत लोगों को नहीं भी है। तो जिनको पता है वो छोड़ दें वीडियो को, वो देख के टाइम वेस्ट ना करें, जिनको नहीं पता वो ज़रूर देखें। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज का जो टॉपिक है बहुत ही खास है, है तो बहुत छोटा पॉइंट लेकिन बहुत खास है। तो आपको इस पे ध्यान देना है और अपने काम को आगे यदि बढ़ाना है अच्छे से तो इस वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ऐसा बारीकी कोई आपको बताएगा नहीं, कोई आपको सिखाएगा नहीं, कोई आपको वो नहीं करेगा और आपको ध्यान भी नहीं आएगा। तो इसलिए आपको इसको ध्यान से देखना है और अपने काम को अच्छे से आगे बढ़ाना है। दोस्तों पहला नंबर इसका जो छोटा पॉइंट है वो है अपना रद्दी, जो वेस्टेज निकलता है। मान लो कि आप जो प्लेट दिन भर बनाते हो तो पूरे दिन मशीन चलाने के बाद जब रद्दी होता है तो बहुत लोग उसको कूड़े में फेंक देते हैं, बहुत लोग उसको जला देते हैं। और अभी ये सर्दी का टाइम शुरू होने वाला है, लोग उसको जला जला के सुबह शाम हाथ पाँव सेकते हैं। तो ऐसा तो कभी ना करें, बहुत ही गलत बात है ये, क्योंकि वो जो आप जला रहे हैं आपका प्रॉफिट जल रहा है वो। उन सब चीज़ों पर ध्यान दे। बहुत लोगों को लगता है कि इसमें क्या होने वाला है, कोई लेता नहीं है। बहुत ये भी कहते हैं कि बिकता नहीं है, मेरे यहाँ से कोई लेके जाता नहीं है, तो वैसा नहीं है। जिनका यहाँ अगर ये रद्दी नहीं बिक रहा हो, जो वेस्टेज में फेंक रहे हैं उसको जमा करें, और यदि मेरे आसपास के हैं और वो मेरे पास आते हैं तो मेरे पास पहुंचा दे, आके मैं उसको उनको बिकवा दूंगा, लेकिन उसको ख़राब ना करें। क्योंकि इसमें जितना भी ये मशीन आपका चलता है पूरा दिन में एक मशीन, उससे आपका बिजली का बिल जो है वो निकल जाता है। तो बिजली का बिल यदि आपको भरना है और अपने जेब से नहीं भरना है तो ये वेस्टेज को संभाल के रखना है, क्योंकि इस वेस्टेज से आपका बिजली का बिल बहुत ही आसानी से भरा जाएगा और आपको आराम से इसमें से बिजली का बिल का पैसा निकल जाएगा। यदि आप इस पर ढील देते हैं तो इसमें आपका नुकसान है।
पहला नंबर तो ये हो गया। दूसरा नंबर, जब भी हम मटेरियल लाते चाहे कहीं से भी आप ले आओ, उसमें कुछ ना कुछ किसी न किसी रोल में आपको ख़राब निकल जाता है। जैसे स्टार्टिंग में निकल गया या लास्ट में निकल गया या कभी कभार किसी रोल में बीच में भी निकल जाता है। उसके लिए आप मटेरियल वाला से अगर लड़ते हो, झगड़ते हो कि आप ये कर दिए वो कर दिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या कहेगा कि आप ले आओ, मैं आपको रिटर्न कर दूंगा, पैसा दे दूंगा। तो उससे बेटर है कि उससे भी आप ना लड़ो और उनसे भी आपका अच्छा संबंध बना रहे। उसके लिए आपको क्या करना है, बहुत लोग अगर लड़ाई कर लिए वहाँ नहीं गए तो वो जो हुआ प्लेट उसको गुस्सा में फाड़ फूड़ के फेंक दिए, तोड़ मचोड़ के, वो चीज़ नहीं करना है। जब भी business करना है तो रिलैक्स होके और अच्छे माइंड से करना है, चाहे नुकसान भी हो जाए तो भी आपको चिड़चिड़ाना नहीं है। क्योंकि जब भी अगर कोई नुकसान होता है और आप चिड़चिड़ाओगे नहीं किसी से जिससे आप लिए हो, अगर उसको आप बात करोगे तो उससे जितना नुकसान हुआ उससे ज़्यादा आपको फ़ायदा करवा देगा। अगर आप ढंग से उससे बात करोगे, ढंग से उससे जुड़े रहोगे तो। यदि आप एटीट्यूड में रहोगे, यदि आप उससे बकवास कर लोगे तो कोई भी होगा तो उसमें आपको साथ नहीं देगा। तो आप जब भी काम को करो, ये फैक्ट बात है, ये रियल बात है, आप अपने आप ऊपर भी अप्लाई करके देखना। यदि आप किसी को कोई सामान दिए और यदि वो सामान गलत निकल गया और वो अगर आपको अच्छे से कहता है कि भाई ये जो आप दिए वो बहुत गलत हो गया, उसमें मेरा नुकसान हो गया, आपको खुद ख़राब लगेगा, आप, आप खुद उसको बोलो कोई बात नहीं भाई मैं आपको दूसरा दे दूंगा, टेंशन मत लो। और यदि आपको वो चिड़चिड़ा के बोलेगा या आपसे हल्ला करेगा या आपसे लड़ाई करेगा तो आप बोलोगे नहीं दूंगा, जा, नहीं लियो आगे से मेरे से माल। तो ऐसे नहीं करना होता है, आराम से रिलैक्स माइंड से काम को करना होता है। तो ये सब जब भी वो ख़राब निकला, किसी से बहस नहीं करना है, जो प्लेट निकलता है उसको आपको इकट्ठा करना है, इकट्ठा करके रखना है। और जितना भी मेरा अच्छा माल निकलेगा तो पैकिंग हम लोग 25 का, 50 का, 30 का, 35 का, 20 का, 18 का करते हैं, उसमें सिर्फ एक एक पीस पैकेट में डाल देना है, ऊपर नीचे नहीं, बीच में एक पैकेट एक पीस डाल देना है, क्योंकि एक आध पीस के लिए कोई कस्टमर भी शिकायत नहीं करेगा और कोई वो आपको नहीं करेगा और आपको वो भी नहीं समझ में आएगा क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और वो आपका जो नुकसान हो रहा है प्लेट वो नहीं होगा। क्योंकि यदि आप बोलते भी हो ना तो कहीं से भी मान ले आओ, 10 जगह घूम लो, वो चीज़ जो है कहीं पे ख़राब, कहीं पे कम, कहीं पे ज़्यादा होगा ही। क्योंकि कोई कंपनी वाला नहीं चाहता है कि उसका माल ख़राब हो, उसका कस्टमर नाराज़ हो। लेकिन जब लेमिनेशन होता है तो बीच में लाइट कट गया या पेपर टूट गया, पेपर में जोड़ रहा था तो पेपर टूट गया, या फिल्म में जोड़ रहा था फिल्म टूट गया, इसकी वजह से पेपर बीच बीच में थोड़ा बहुत ख़राब निकल जाता है। तो उसके लिए अगर आप किसी से लड़ते हो तो कोई दोषी नहीं होता है, क्योंकि वो आगे से ही बन के आता है। ऐसे तो बनाने वाला मटेरियल क्या करेगा, उसको आपको मैनेज करके चलना होगा, तभी आप काम में आगे बढ़ पाओगे।
जो भी ख़राब निकला उसको फेंकना नहीं है, उसको एक एक पीस हर पैकेट में डाल देना है और उसके बाद उसको निकाल देना है। तो दो पॉइंट तो ये हो गया, जिस एक तो रद्दी हो गया और एक ये जो प्लेट वाला हो गया वो हो गया। तीसरा जो है उसको आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, इसको इग्नोर नहीं करना है। जब भी मशीन चलाते हो तो आपको ये पहले तय कर लेना है कि मशीन हमें कितनी देर के लिए चलाना है। और यदि आठ घंटा दस घंटा चलाना है तो दस घंटा आपको मशीन को चलाना है। ये नहीं कि आप सुबह मशीन चालू किए और फिर उसको आप दोपहर में बंद किए, फिर उसको खाना खाए, फिर आधा घंटा एक घंटा बंद हो गया मशीन, उसके बाद फिर चालू किए, उसमें आपका और भी ज़्यादा लॉस है। कैसा लॉस है? जब भी मशीन चालू होता है तो पहले पंद्रह से बीस मिनट मशीन को हीट होने में बिजली जो है हमारा बेकार चला जाता है। तो यदि मशीन को हीट ही करना है तो हम क्यों ना एक बार ही करें। अगर लाइट कट गया हो तो उसके लिए कोई बात ही नहीं है। यदि लाइट है हमारे पास में, हम खुद हैं तो काम कर रहे हैं तो हम अच्छे से काम करेंगे। बिजली का बिल हमें बचाने की कोशिश करना है, जितना बिजली का बिल बचाएंगे उतना हमें कम बिजली बिल भरना पड़ेगा। तो यदि हम मशीन सुबह चालू किए और उसके बाद कहीं भी कोई भी काम पड़ गया या हम कहीं जा रहे हैं तो वैसा नहीं, अगर उस पर आप चालू किए हो तो या तो उसको पूरा करो या फिर उसको किसी को बिठा के वहाँ पे जाओ। लंच भी आप करते हो तो आप कोई किसी को वहाँ बिठा दो, एक बंदे को जो कि मशीन को हैंडल करेगा, उसके बाद आप लंच करने जाओगे। यदि आप लंच में मशीन बंद करते हो आधा घंटा पौना घंटा, फिर मशीन को चालू करोगे, हीट करोगे, तो फिर बिजली का बिल आपका वेस्ट होगा। तो ये सारी छोटी छोटी पॉइंट, ऐसी बहुत सारी पॉइंट है जो कि आपको ध्यान देना होगा और ध्यान से करना होगा जब भी आप इस बिज़नेस में आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि ये कोई बड़ा business नहीं है, इसको छोटा से ही बड़ा होता है ये, चाहे कोई सा भी business करे। और जब भी छोटा से बड़ा होता है business, उस पर ध्यान दोगे अच्छे से तब जाकर वो बड़ा होगा, ना ही तो आप परेशान रहोगे कि बिजली का बिल इतना आता है, इतना ये होता है, उतना वो होता है, लॉस हो है, ऐसे है वैसे है, वगैरह वगैरह बहुत सारा होगा। और तो और जब भी जहाँ से भी माल मंगाए तो कोशिश करें कि ज़्यादा माल मंगाए। बिकने का, माल बिकने का टेंशन नहीं है, माल बनाने का टेंशन होता है। यदि आप ढंग से काम करते हो, अच्छे से काम करते हो, मार्केटिंग जाते हो, सब कुछ हैंडल करते हो, तो माल बेचने की टेंशन नहीं है। तो जब भी माल आप ख़रीदे तो बल्क में ख़रीदे, जिससे कि आपका ट्रांसपोर्टेशन बचे, एक आध रुपये सस्ता मिले, तो जाकर के आप मार्केट में कंपटीशन कर पाओगे और मार्केट में आप अच्छे से वर्क कर पाओगे। और यदि आप सौ के जी पचास के जी ला करके काम करते हैं तो भैया वो काम करना बेकार है, मत करो। और हम हर वीडियो में कहते हैं, कई वीडियो में इस तरह का बना भी रखे हैं कि यदि आप इस बिज़नेस को करते हो तो पहले आपको इन्वेस्टमेंट पे ध्यान देना कि कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा। यदि आप उतना इन्वेस्टमेंट करते हो तो करो, एक आध रोल का भरोसा रख के मत करो।
कहीं आप सोचते हो कि मशीन लगा लेंगे एक लाख रुपए दे करके, बाद में दस हज़ार बीस हज़ार का माल लाएंगे, बनाएंगे, बेचेंगे, फिर लाएंगे, तो वो रोज़ बनाओ रोज़ खाओ वाला काम हो जाएगा, उसमें आप कुछ नहीं कर पाओगे। उससे बढ़िया आप दिहाड़ी पे काम कर लो, मजदूरी कर लो, वो उसमें सुखी रहोगे। लेकिन एक आध रोज ले जाके मशीन चलाओगे उसमें आप सुखी नहीं रहोगे। तो यदि आपको इस बिज़नेस को करना है तो ये सारे पॉइंट को ध्यान देना है। और इस तरह का बहुत सारी और भी है, हम आपको और भी बताएंगे, वीडियो देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रख। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का नॉलेजेबल वीडियो डाले वो सबसे पहले आप तक पहुँचे और आप अपना काम अच्छे से कर सकें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।